Hello students, आईए बचो, आज हम आपको इस वीडियो में क्लास 9 का अभ्यास प्रश्ण पत्र 5 को कराएंगे बचो इसके आगे मैंने अभ्यास प्रश्ण पत्र का 1, 2, 3, 4, 4 अभ्यास को हम सिखा दिये हैं अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जरूर से जरूर देख लिजेगा क्योंकि ये सब एक्साम के लिए बहुती जरूरी रहेगा ये आपका जो चार चैप्टर है, सारा चैप्टर से उपसर, प्रत्य, अर्थ क्याधर, परबाकी किभेद और अलंकार ये समाश, ये चार चैप्टर से मिला कर दिया गया प्रश्ण है, ये आपके एक्जाम के लिए बहुती इंपोर्टेन रहेगा तो आप सुरू से अंतक वीडियो को जरूर देखिएगा एक कका, भिन उपसर्ग उसे बने शब्द को पहचान कर समोशे बाहर कीजी कू पात्र, कशूर, कू कर्व, कू अपसर्ग, दो दिखिए बच्चों, इसमें भी कू है, इसमें कू नहीं है, इसमें भी कू है और इसमें भी कू है, तो ये एंसर सही होगा ठीक है, ये समोश से बाहर हो जाएगा खा नमबर दिखिए, भी न उपसर्ग से बने, सब्द को पहचान कर समोश से बाहर कीजी अपवय, अपकृति, अनमोल, अपवाद, तो ये अलग है, सम में अप, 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 उपसर्ग है, के बाल इसमें है, अन, इसमें इसलिए यही होगा गा नमबर दिखिए, अलबत्ता सब्द में प्रयूट, उप, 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 सर्क का चैन कीजी, किसमें, अलबत्ता में, उप, सर्क क्या होगा अल, अन, कम, खुश, अल, अनमबर सही होगा गा नमबर देखें जातक सब में प्रयूक्त प्रत्तय का चैन कीजिए जातक अक आई अनियर क अक जात जोड अक जातक नेक्स देखें अंगा नमबर में चर आई सब में प्रयूक्त प्रत्तय का चैन कीजिए चर जोड आई तो आई सा नमबर एंसर सही होगा आई टूका का देज भक्ति किस तत पूरुशमास का उदारन है इसको बिग्र कीजिए तो आपको समास समझ में आ जाएगा देज भक्ति देज के लिए भक्ति तो के लिए किस में आता है शंप्रदान में इसलिए ये होगा संप्रदान तत पूरुशमास नेक्श देखिए निम्नांकित में कौन सा पद अब्वई भाव समास है ग्रिहागत आचार कुशल प्रतिदिन कुमारी प्रतिदिन दिन दिन प्रतिदिन और अब्वई समास का पैचान क्या है अब्वई भाव समास को जानने के लिए आपको क्या जानना है उपसर यानि जिसका पहला सत्थ उपसर होगा ये एक पैचान है अग दूसरा है जब आप बिग्रिव करेंगे तो एक ही सब्द जब दो बार आएगा और बीच में खाय फिन आएगा तब हो अब्भवाभ समास होगा जैसे दिन दिन प्रति दिन तो यहाँ पर दिन हायफिन दिन इसलिए ये अब्भवाभ हुआ अगर अलग-अलग सब्द होता और बीच में ये डैस होता तो आप उसको दंद समास करते लेकिन एक ही सब जब दो बार आएगा और बीच में यह हाइफिन रहेगा तो यह हो जाएगा अब्वई भाप समाश नेक्श दिखे गानमबर अब्वई भाप समाश का एक उधारन यथा सक्ति का सही भिग्रव शक्ति के अनुशार यथा सक्ति इसलिए सानमबर अपसिन सही होगा घानमबर चक्रधर समस्त पद चक्रधर समस्त पद क्या होगा चक्र को धारन करने वाला ठीके बानमबर अपसिन सही होगा दिब्य दिरिष्टी समस्त पद का सही भिग्रव दिव्य है जो द्रिष्टी यह होगा इसका बिक्रण जो आया इसलिए यह कर्मदारे शमास नेक्ष देखिए तीन काक का सारा सामान उठाल लाना बाके में अर्थ के आधार पर बाके का भेद बताई है तो यह हो जाएगा दा नमबर आपसें सही आग्या वाचक इसमें आग्या दे रहा है नमचो शारा सामान उठाल लाना इसलिए आग्या वाचक होगा खा नमबर क्या वो जूट बोल रहा है ये सुनने से लग रहा है ये प्रश्न किया गया है पुछा जा रहा है कि क्या वो जूट बोल रहा है और ये प्रश्न सुचक है इसको देख की आपको समझ में आ जाएगा कि ये दा नमबर आपसें सही होगा प्रश्न बाचक नेक्ष देखिए गा नमबर में शरोज बिद्या ले जाओ ये ओडर दे रहा है आग्या दे रहा है इसलिए ये आग्या वाचक होगा ठीक है नेक्ष देखिए गा नमबर में संदेव आचक बाक्य को चुन्दा है संदी वाचक तो इसमें बा नमबर सही होगा नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता ठीक है अंगा नमबर इसमें आपको इच्छा वाचक चुणना है तो इच्छा वाचक में शा नमबर होगा मैं डॉक्टर बनना चाती हूँ क्लियर चाल नमबर में अब आपको अलंकार पहचालना है का नमबर दिखे बढ़त बढ़त संपत्ति सलील मन शरोज बढ़ गये घटत घटत फिर ना घटे करू समूल कुम्मिय गा तो यह रूपकलंकार होगा क्योंकि दोही सब जब सेम आएगा और इसका बीच में यह डैस रहेगा तब वो रूपकलंकार होगा ठीक है? क्योंकि यहाँ पर यह बढ़त-बढ़त एक ही मीनिंग है और घटत-घटत का भी एक ही मीनिंग है। सब्द का आबरिती बार बार होता है रिपीट होता है लेकिन सभी का अर्थ अलग होता है चीक है तब वो हो जाएगा यमा कलांकार इसलिए ये रूपा कलांकार है बड़त बड़त मतलब बढ़ना घटद घटद मतलब घटना नेक्ज देखिए खानमबर एक ही सब दो बार आया है और दोनों का अर्थ अलग अलग है ठीक है इसलिए यहाँ पर यमा कलांकार होगा फूल रहे हैं फूल कर फूल उपवन में या फूल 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 आया है सभी का अर्थ अलग होगा नेक्ज देखिए गानमबर सोहत ओडे पित पड स्याम सलोने गात मनहू नील मनी शेल पर आतप पर्यो प्रभात या मनहू मनहू देखिए आपको समझ में आजाना चाहिए कि यह उत्प्रेच्छा अलंकार है कि उत्प्रेच्छा अलंकार का पहचान क्या होता है मनहू जनू जो जानो मालो जब कोई भी बाके में रहेगा तो वो उत्प्रेच्छा अलंकार होगा बजो अगर अलंकार चैप्टर को आपको अच्छा से जानना है तो आप मेरा चैनेल में अलंकार और अलंकार के भेद को देख लीजेगा और अलंकार पहचानने का आसान ट्रिक को जरूर से जरूर देख लिजिएगा तो आपको अलंकार शेप्टर पूरा क्लियर हो जाएगा। नेक्ट देखें घानमबल भानु बंस राकिस कलंकु तो यहाँ पर रूपा कलंकार होगा। लास्ट है अंगा नमबल हरीपद को मल का मल से तो यहाँ पर यह उपमा अलंकार और अनुप्रास दोनों ही होगा। चिके तो सा नमबर आपसिन सही होगा। तो बच्चों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा लाइक किजेगा अपनी दोस्तों में भी शेयर किजेगा ताकि आपकी दोस्त भी सिख सके। और बच्चों अगर आप पहली बार मेरा चैनल को देख रहे हो तो प्लीज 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 सब्सक्राइब कर दिजेगा। बेल आइकन को भी दभा दिजेगा ताकि मेरा पढ़ाई का हाल नोटिफिकेशन आपके पास पहले ही आजाए। तो फिर मेले ने ने टेक्षी जाए। जाए।